गुड़ मॉर्निंग स्टुडेंट्स लास फॉर्थ और फिप्थ देखे बच्चों आज हम पढ़ रहे हैं मिजरमेंट पढ़ रहे हैं पिजरमेंट के कनवर्स वगेरा सब हो चुके हैं आज हम पढ़ेंगे मिजरमेंट का एडिशन सब्ट्रेक्शन ये कैसे होता है ये भी आपको सीखने हैं सबसे पहले कुषन ले रहे हैं हम एड्ट 15 किलोग्राम 525 ग्राम एंड 18 किलोग्राम 697 ग्राम इन दोनों को क्या कीजिये एड तो आपको क्या करना है किलो ग्राम और ग्राम अलग-अलग इनकी बीच में थोड़ा गैप देना है और इनको लिखना है यह यहां लिखोगे kilogram और यहां लिखोगे gram पहले हमारे पास क्या लिखा हुआ है 15 kg 525 गराम हमने उपर लिख दिया है उसके बाद इसमें एड़ क्या करना है 18 kg 697 गराम वो इसके नीचे लिख दिया है यह एड़ का साइन है अच्छा देखे बच्छों अब पहले हम इनको लिटर मिली लिटर के हैं मिटर सेंटी मिटर के हैं किलो मिटर मिटर के हैं यह सारे जैसे हम नौर्मली एड़ करते हैं उसी रूप से आपको करने हैं कई मिजरमेंट्स में तो यूनिट चेंज होती है उसमें आपको जब हम चलेंगे तब बताएंगे लेकिन इनका जो हम न 3 और 9, 12, 1 carry, 6, 6 और 6 हो गए, 12, ये हो गए, 12222 ग्राम, मैं आपको इसको बेसिक से समझा रहा हूँ पहले थोड़ा, 1222 ग्राम इस इकोल टू कितने तो किलो ग्राम बन गए, और कितने ग्राम इसके बन गए, देखे आपको पता है कि 1000 ग्राम से क्या बनता है, 1 किलो ग्राम, तो ये कितने 1000 ग्राम, 222 ग्राम, तो 1000 ग्राम यानि 1000 ग्राम का तो बन गया, 1 किलो ग्राम, पीछे कितने बच गए, 222 ग्राम, तो यहाँ पर आपको लिखना है 222 ग्राम, और ये 1 किलो ग्राम की कहरी यहाँ चली जाएगी, ये तो हो गए, इसका बेसिक कि यह हमें आना चाहिए कि यह चीज यहाँ पर कैसे आई और वे से मैंने आपको बताए किलो ग्राम ग्राम मिटर सेंटीमेटर किलो मिटर मिटर लेटर मेरी लेटर इनके हम नोर्मली जैसे करते हैं से परकार से हो जाएंगे थोड़ा गैप देना है आपको 6 और 5 12 का 2 1 केरी 2 और 1 केरी 3 3 और 9 12 1 केरी 5 और 1 6 6 और 6 12 का 2 और यहाँ पर लगई 1 केरी 5 और 1 6 6 और 8 14 1 केरी 1 2 और 3 तो इस कांसर आ गया 34 किलो ग्राम 222 ग्राम वही चीज मैंने आपको यहाँ पर बताई 1222 ग्राम की यह क्या बन गए 1 तो किलो ग्राम बन गया और 222 ग्राम बच गए वो यहाँ लिखी दिये ठीक है इसी के कोडिंग आज आपको यूशन करने है